हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में डेली एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई सभी वीडियो सबसे पहले देखने को मिले।
Rashifal 2021 D नाम वाले सात बड़ी नई खुशखबरी। ज्योतिष अनुसार किसी भी व्यक्ति के नाम के पहले अक्षर के आधार पर उसके आने वाले कल अर्थात भविष्य के बारे में जाना जा सकता है। यही नहीं बल्कि व्यक्ति के पहले अक्षर से व्यक्ति के स्वभाव के बारे में भी अनुमान लगाया जाता है। आज हम आपको डी अक्षर से शुरू होने वाले नाम वाले लोगों के स्वभाव और साल 2021 में डी अक्षर से नाम वाले लोगों के लिए साल 2021 का राशिफल बताने जा रहे हैं। इसमें हम जानेंगे डी अक्षर से नाम वाले लोगों का स्वभाव, शिक्षा, करियर, love life, आर्थिक स्थिति और उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा आने वाले साल 2021 में। सबसे पहले बात करेंगे D नाम वाले लोगों के स्वभाव के बारे में। डी अक्षर से नाम वाले लोग दिल के बड़े ही प्यारे और कोमल होते हैं। इनका स्वभाव सबको साथ लेकर चलने वाला होता है। ये लोगों के सुखों में ही नहीं बल्कि दुखों में भी उनका मजबूत सहारा बनते हैं। इनकी लाइफ में प्यार और रिश्ते का बहुत अधिक महत्व होता है। यही वजह है कि अपने सारे रिश्ते ही बहुत अच्छे से निभाते हैं। अपने करियर और काम के प्रति ये हमेशा ही सकारात्मक रहते हैं। इन्हें अपने कामों के लिए किसी पर भी आश्रित रहना पसंद नहीं होता। इन्हें अगर सेल्फ मेड पर्सन भी कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा। इनकी सबसे खास बात यह होती है कि ये किसी भी परिस्थिति में खुद को आसानी से ढाल लेते हैं और सफलता पाने की पूरी कोशिश करते हैं। प्यार की बात करें तो प्यार में इनका nature बहुत ही सीरियस रहता है। ये जब भी किसी से प्यार करते हैं तो उन्हें अपने दिल की गहराई से चाहते हैं और उनके प्रति बहुत ही ईमानदार होते हैं। प्यार में इन्हें व्यर्थ का दिखावा पसंद नहीं होता। जब एक बार किसी पर भी भरोसा कर ले तो ये भरोसा हमेशा के लिए होता है। अब बात करेंगे साल 2021 में D नाम वाले लोगों की शिक्षा के बारे में। राशिफल 2021 के अनुसार विद्यार्थियों के लिए यह वर्ष अच्छे परिणाम देने वाला रहेगा। इस वर्ष छात्रों का मनोबल ऊंचा रहेगा। अगर आप किसी तरह की प्रतियोगी परीक्षा में हिस्सा लेना चाहते हैं तो इस साल अपनी मेहनत पर पूरा विश्वास रखें और जी तोड़कर मेहनत करने से ना चुकें। आपको इसका फल भी जरूर मिलेगा। अतः प्रतियोगी परीक्षा अथवा शैक्षणिक सत्र में आपको अपनी मेहनत के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। हाई एजुकेशन की इच्छा रखने वाले छात्रों के लिए भी ये साल सबसे उपयुक्त रहने वाला है। अतः आपकी उच्च शिक्षा का सपना भी पूरा हो सकता है। करियर की दिशा में इस वर्ष सही मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा, जिसके अनुसार आप अपनी पढ़ाई को लेकर आगे की रणनीति तैयार करने में भी सफल रहेंगे। अब बात करते हैं साल 2021 में D नाम वाले लोगों की नौकरी और व्यवसाय के बारे में। राशिफल 2021 के अनुसार नौकरी और व्यवसायिक दृष्टि से यह साल आपके लिए उत्तम है। इस वर्ष आगे बढ़ने के कई अवसर आपके सामने आएंगे। वे जातक जो नौकरी कर रहे हैं उन्हें साल के मध्य भाग में सैलरी इंक्रीमेंट या प्रमोशन जैसी कोई खुशखबरी मिल सकती है। कुछ जातकों को इस वर्ष उनका मनचाहा स्थानांतरण मिलने की प्रबल संभावना बन रही है। इस वर्ष आपको कार्य क्षेत्र में हार्ड वर्क नहीं बल्कि स्मार्ट वर्क करने की सलाह है। इसके अलावा वे जातक जो व्यापार के क्षेत्र से जुड़े हैं, इस वर्ष वे अपने काम को विस्तार देने का विचार कर सकते हैं, क्योंकि व्यापार के लिहाज से भी उनका साल उत्तम जाने वाला है। कुल मिलाकर करियर के लिहाज से आपके लिए यह साल काफी बेहतर जाने वाला माना जा सकता है। अब बात करेंगे साल 2021 में D नाम वाले लोगों के प्रेम और वैवाहिक जीवन के बारे में। प्रेम और वैवाहिक मामलों में यह साल D नाम वाले लोगों के लिए यादगार रहेगा। अपने पार्टनर या लवर से जो भी अपेक्षाएं आपने की थी वे सभी इस वर्ष आपको पूरी होते हुए दिखाई देंगे। आप अपने प्यार भरे स्वभाव से अपने पार्टनर को अधिक खुश रखने में सफल रहेंगे। प्रेम जीवन में इस वर्ष आप कुछ ऐसे बेहतरीन पल बिताएंगे जो आपको जिंदगी भर याद रहेंगे। विवाहित जातकों के लिए भी यह वर्ष खुशियों से भरा रहेगा। आप दोनों के रिश्ते में मधुरता घुलेगी, प्यार और अपनापन भी बढ़ेगा। कुल मिलाकर प्रेम और वैवाहिक मामलों में यह वर्ष आपके लिए शुभ रहेगा। अब बात करते हैं साल 2021 में D नाम वाले लोगों के पारिवारिक जीवन के बारे में। राशिफल 2021 के अनुसार पारिवारिक मामलों में यह वर्ष आपके लिए काफी बेहतर जाने वाला है। इस वर्ष परिवार में सुख, शांति और सद्भावना का माहौल बनता हुआ नजर आएगा और आपको भी अपने विशेष कार्य में परिजनों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। इस वर्ष आप अपने परिवार की जरूरतों के लिए अधिक जिम्मेदार और उत्तरदायी बनेंगे। अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को काफी अच्छे से निभाएंगे। इस वर्ष आपके लिए सलाह यह है कि पारिवारिक मूल्यों को महत्व दें और काम के साथ ही परिवार के लिए भी समय निकालें। अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के बीच संतुलन बनाए रखें। कुल मिलाकर इस वर्ष आपका पारिवारिक जीवन काफी अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं साल 2021 में D नाम वाले लोगों की आर्थिक स्थिति के बारे में। राशिफल 2021 के अनुसार आर्थिक मामलों में यह वर्ष आपके लिए एवरेज रहेगा। इस वर्ष आपकी आर्थिक योजनाओं के फलीभूत होने के प्रबल योग बन रहे हैं। पैसा अगर कहीं अटका हुआ था तो वो भी इस वर्ष बिना किसी मेहनत के आपके पास आने की संभावना बन रही है। आपका व्यापार अनुकूल रहेगा, जिससे आपकी अच्छी आय रहेगी और आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। हालांकि कुछ विशेष कार्यों में आप धन का अधिक व्यय भी करेंगे। आर्थिक मामलों में इस वर्ष आपको सलाह दी जाती है कि कोई भी निर्णय लेने से पूर्व ठीक प्रकार से विचार विमर्श कर लें। कुल मिलाकर इस साल आपकी आर्थिक स्थिति साल भर ठीक रहेगी। अब बात करते हैं साल 2021 में D नाम वाले लोगों के स्वास्थ्य के बारे में। राशिफल 2021 के अनुसार स्वास्थ्य की दृष्टि से यह वर्ष आपके लिए सामान्य से बढ़िया रहेगा। इस वर्ष आप शारीरिक रूप से सक्रिय रहेंगे। हालांकि फिट रहने को लेकर खुद को नजरअंदाज ना करें। पूरे वर्ष अपने खान पान के प्रति जागरूकता जरूर रखें। अपनी डाइट को सुधारने के लिए आप चाहे तो अपने लक्ष्य निर्धारित कर सकते हैं, जिससे सेहत में होने वाले विकारों से आप बचे रहें और योग, व्यायाम और ध्यान आदि का सहारा लें। यह साल सेहत के मामले में आपके लिए एवरेज रहेगा।
दोस्तों, अगर आपको ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।